हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। एमपी बोर्ड में बच्चों त्रैमासिक परीक्षा सितंबर में होना है और ये मेरा 2023 का पेपर है, अर्धवार्षिक परीक्षा फिजिक्स का। आप लोगों से गुजारिश है, जैसे ये मान लीजिए सेट बी है बच्चों, सेट ए जिसके पास हो, सेट ए वो मुझे व्हाट्सएप में पीडीएफ बना के भेज देना, उसका सोल्यूशन मैं प्रोवाइड कर दूंगा। बस आप लोगों से एक गुजारिश ये रहता है कि भाई साहब आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर तैयार करें। जैसे आप लोगों को त्रैमासिक का आइडिया नहीं लग रहा है कि त्रैमासिक का भाई कहां से आएगा, तो भाई 2023 का देखो, 2022 का देखो, 2021 का देखो ना, पुराने पेपर जुगाड़ करो। और जुगाड़ कैसे होता है, अपने जूनियर सीनियर से बात करो भाई। आप यदि इलेवेंथ क्लास में हो तो ट्वेल्थ क्लास वाले बच्चों से बात करो कि हमें भैया इसका पेपर दे दीजिए, वो ऑलरेडी आपको प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। या अपने आसपास के कोई भाई बहन जो सीनियर हो उनसे बात करो, उनसे पेपर जुगाड़ करो। हाँ, सोल्यूशन प्रोवाइड करना मेरा कर्तव्य है भाई। नोट्स के माध्यम से आपको क्वेश्चन आंसर मिल जाते हैं। और इसीलिए बच्चों हमेशा कहता हूं कि बच्चों एक पार्टी में आप सौ रुपए खर्च कर देते हो और इतने में हम पूरे के पूरे आल चैप्टर के नोट्स देते हैं। ये मेरा पर्सनल नंबर है, ठीक है, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, nine six eight five two nine nine one four nine. भैया आल चैप्टर के नोट्स दिए जाते हैं, जो बच्चा तैयार कर ले उसके लिए बेहतर होगा यार। लेकिन यहां पर चलिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में सॉल्व करा दूंगा सेट बी का। आप लोगों का दायित्व है कि आप लोग प्लीज पुराने पेपर जुगाड़ करो, फोटो लेकर हमें भेजो, हम आपके लिए तैयार हैं, है ना, सोल्यूशन देने के लिए। लेकिन हाँ, आप लोगों को भी मेहनत करना होगा। पहला प्रश्न है, एक मीटर प्रति सेकंड प्रारंभिक वेग से एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर त्वरण से पिंड गति कर रहा है, तब एक सेकंड पश्चात वेग कितना होगा बच्चों? दो मीटर पर सेकंड होगा। ये कैसे हो जाएगा? ये आपके गति के समीकरण से हो जाएगा। V बराबर होता है u प्लस ए टी, है ना, v बराबर u प्लस ए टी, v u, u का मान हमारा एक है बच्चों, a का मान भी हमारा कितना है, त्वरण एक है, और एक सेकंड बात कर रहा है तो मतलब एक धन एक बराबर दो हो जाएगा, ध्यान रखना, ठीक है। पृथ्वी तल से किसी पिंड को अधिकतम दूरी तक प्रक्षेपित करने के लिए कितना कोण होना चाहिए? तो बच्चों 45 डिग्री का कोण होना चाहिए। देखिए पेपर बिल्कुल इतना डैमेज हो चुका है कि, लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूं आपको इसमें से समझाने के लिए। पृथ्वी के केंद्र पर गुरुत्वीय बल का मान कितना होता है बच्चों? तो अनंत होता है, क्योंकि आर का मान जैसे जीरो हो जाएगा, दूरी जीरो होगा, तो किस संख्या में जीरो का भाग देंगे तो अनंत हो जाता है। अब यहां पर बच्चों बल का मान दे के रखा है और यहां पर डी का मान दे के रखा है, किसमें ऋणात्मक होगा तो गुणा करेंगे। जैसे आई का केस है तो गुणा हो नहीं सकता, जीरो हो जाएगा। आई का जैसे गुणा नहीं हो सकता, जीरो आएगा। जे का जैसे गुणा होगा, माइनस तीन और दो दिया है तो तीन दूना छह, ये ऋणात्मक हो जाएगा। तीसरा नंबर राइट हो जाएगा। यदि कोई मशीन एक घंटे में तीन दशमलव छह गुणे दस घाते पांच जूल कार्य करे तो इसकी शक्ति क्या होगी? शक्ति का फार्मूला होता है बच्चों, पावर बराबर होता है डब्ल्यू अपान क्या कोई मशीन है ना, टाइम, टाइम मतलब समय, कितने घंटे, एक घंटे कर रहा है, तो तीन दशमलव छह गुणे दस घाते पांच हो जाएगा। बा-, बाद में यहां पर आप लि-, लोग लिखोगे बच्चों एक घंटा मतलब साठ गुणे साठ सेकेंड, ठीक है। अब देखिए ये छछायंक छत्तीस हो जाएगा बच्चों, तीन दशमलव छह गुणे आप यहाँ पर कितने जीरो हैं, पांच जीरो हैं, और छछायंक छत्तीस, double zero double zero cancel हो जाएगा, double zero double zero cancel हो गया। अब ये कट जाएगा, लेकिन यहाँ जीरो पॉइंट वन बचेगा बच्चों, यानी गुणा करोगे तो आपका कितना आएगा, कितने थे टोटल, अ, होता है इसका मान पांच है भाई साहब, तो आंसर दिया है क्या कहीं पे, लगभग सौ वाट के बराबर होगा भाई, है ना। ये आपका हो जाएगा जीरो पॉइंट दशमलव नीचे आ जाएगा, तो एक जीरो से एक जीरो और कट जाएगा, तो लगभग सौ के बराबर होगा, ये जीरो से जीरो कट जाएगा, हाँ सौ के बराबर होगा, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलो अगला है, किसी पिंड पर कोई नेट बल कार्य ना करे तो फिर पिंड का वेग समान बना रहेगा बच्चों, एक समान पिंड का वेग बना रहता है। ठीक है, आगे देखिए, एक समान त्वरित गति में किसके परिवर्तन के दर के बराबर होगा बच्चों, एक समान त्वरित गति में आ, परिवर्तन की दर एक समान होती है, तो यहां पर हो जाएगा एक समान त्वरित गति में वेग परिवर्तन की दर एक समान होती है। आगे है एक सेंटीमीटर भुजा वाले घन का आयतन, घन का आयतन होता है ए क्यूब, ए क्यूब, लेकिन एक सेंटीमीटर को मीटर में बदलना है, मतलब एक बटा सौ क्यूब यानी दस घाते माइनस छह मीटर हो जाएगा, मीटर क्यूब होगा, स्क्वायर दिया है, आयतन कभी स्क्वायर में नहीं रहता है, ठीक है, ध्यान रखना। किसी क्षण वस्तु का वेग उस क्षण स्थान समय ग्राफ के स्पर्श ज्या के बराबर होता है। संवेग में परिवर्तन की दर उस पर लगाए गए बल के समानुपाती होता है, नहीं बल के बराबर होगा। किसी वस्तु का उसके गतिक जड़त्व का माप, किसी वस्तु का द्रव्यमान उसके जड़त्व का माप होता है। किसी पिंड को अनंत से गुरुत्वीय क्षेत्र तक लाने में किया गया कार्य गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा कहलाता है। एक समान गति पर बल का मान शून्य होता है बच्चों, तो इसका हो जाएगा फर्स्ट नंबर। घूर्णी संतुलन मतलब होता है आर क्रॉस एफ, तो इसका हो जाएगा आपका सेकेंड नंबर। कोणीय संवेग आर क्रॉस पी, तो इसका हो जाएगा थर्ड नंबर। जड़त्व आघूर्ण ये हो जाएगा बच्चों आपका फोर नंबर। द्रव्यमान केंद्र पर ये आपका हो जाएगा फाइव नंबर। और परिवर्ती बल द्वारा किया गया कार्य, परिवर्ती बल द्वारा किया गया कार्य ये आपका हो जाएगा एफ डॉट डेल एक्स, तो हो जाएगा छह नंबर। ठीक है, ये चीज है। अब देखो कोई त्वरित गति वृत्ताकार कब होगी, जब उसका दिशा भी बदलेगा और वेग भी बदलेगा, तो आपका बच्चों त्वरित गति वृत्ताकार होगी। और त्वरित गति परवलयाकार कब होगी, जब दिशा नहीं बदलेगा, केवल गति एक समान रूप से चलता रहेगा तो परवलयाकार होगा। मेज पर रखी 100 ग्राम वस्तु की किसी पुस्तक पर अभिलंब प्रतिक्रिया का मान कितना होता है। देखो बच्चों, किसी वस्तु पर अभिलंब प्रतिक्रिया का जो मान होता है वो नीचे वाले बल के बराबर होता है, और नीचे वाला बल मतलब भार, भार बराबर वेट यानी mg के बराबर होता है। अब mg 100 ग्राम दिया, इसको किलोग्राम में बदलो तो 1000 का भाग देना पड़ेगा और 9.8 करना पड़ेगा, ये हो जाएगा 10 का भाग जाएगा 0.98 न्यूटन हो जाएगा, खत्म। ये होगा बच्चों, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। आगे देखो, दो शून्यतर सदिश, देखो सदिशों का सदिश गुणनफल कब शून्य होगा भैया? जब सदिश समांतर होंगी। यहाँ शून्यतर दे दिया जरूरी नहीं है, ऐसा होना चाहिए। दो सदिशों का सदिश गुणनफल कब शून्य होता है? जब बच्चों दो सदिशों का सदिश गुणनफल जब सदिश समांतर होते हैं तो शून्य होता है। चंद्रमा को पृथ्वी के आसपास वृत्तीय कक्षा में चक्कर लगाने के लिए आवश्यक अभिकेंद्रीय बल कहां से प्राप्त होता है? तो भाई अभिकेंद्रीय बल कहां से प्राप्त होगा? पृथ्वी से ही होगा ना वृत्तीय गति करने के लिए, ठीक है। चलो, तो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण होता है, बल का मान होता है, यहां पर अभिकेंद्रीय बल जो लगेगा पृथ्वी गुरुत्वाकर्षण के कारण होगा। प्रक्षेप गति एक समतली गति है, बिल्कुल सत्य है बच्चों, पहले का हो जाएगा आपका सत्य, प्रक्षेप गति एक समतली गति है। जब किसी गतिमान बक्से पर कोई बाह्य बल नहीं लगाते तब बक्से और सतह के मध्य घर्षण बल शून्य कभी नहीं। बक्सा यदि गति कर रहा है तो सतह पर घर्षण तो लगेगा भाई, इसलिए असत्य है। संरक्षी बल के विरुद्ध किया गया कार्य स्थिति कोई पर नहीं, स्थिति ऊर्जा में कमी आती, इसलिए असत्य है। समान द्रव्यमान एवं पदार्थ के एक ठोस गोले और एक ठोस बेलन में गोले का जड़त्व आघूर्ण अधिक होता है। इसको मैं आपके लिए होमवर्क देता हूं, ये आप लोग बताना कि ठोस गोले का जड़त्व आघूर्ण अधिक होगा या ठोस बेलन का जड़त्व आघूर्ण अधिक होगा। गुरुत्वीय क्षेत्र एक सदिश राशि, बिल्कुल सत्य है बच्चों। बाकी क्वेश्चन आंसर का स्क्रीनशॉट ले लो भाई साहब, अब क्वेश्चन पूरा हम नहीं पढ़ेंगे, इसको मैं टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा ताकि आप लोगों को डाउट ना रहे। टेलीग्राम का लिंक भी Shiv coaching classes के नाम से टेलीग्राम में डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा। देखो सदिश योग का त्रिभुज नियम दिया है, एकांक सदिश की परिभाषा, न्यूटन संबंधी नियम बच्चों, ये सारे के सारे प्रश्न आप लोग स्क्रीनशॉट कर लो, है ना। धीरे धीरे करके हम इस चैनल पे आपको कोर्स भी करा रहे हैं। बाकी आप लोगों से गुजारिश है कि नोट्स जरूर ले लें, प्रश्न आप लोग स्क्रीनशॉट कर लो, ठीक है, और सारे प्रश्नों को लिख लो बच्चों। इन प्रश्नों को पूरा का पूरा तैयार करना है आप लोगों को। और एग्जाम के लिए आप लोग त्रैमासिक परीक्षा 2021, 22, 23, तीन साल का आप त्रैमासिक परीक्षा जुगाड़ करो और आप लोग हमें शेयर करो, हम आप लोगों को सोल्यूशन प्रोवाइड करेंगे, बिल्कुल निश्चिंत रहें। और आप लोग यदि तीन साल का पेपर तैयार कर लेते हो तो त्रैमासिक परीक्षा में आपके अच्छे नंबर आ जाएंगे। फिलहाल अभी के लिए इतना ही बच्चों, वीडियो पसंद है तो लाइक करके शेयर जरूर करना। जय हिंद, वंदे मातरम।